कि सब्सक्राइब करें इंडियन टेस्ट को और बैल आइकन दबाईए नोटिफिकेशन पाईए अधिया प्रेंस वेल्कम बैक टू बाई चैनल और कैसे हैं आप सब लोग आज मैं बना रहे हूं अर्वी के पत्ते और कहीं पात्रा भी बोलते हैं लेकर मैं पत्ते बोल नहीं पर भासा में तो चलो बनाने शुरू करते हैं अर्वी के पत्ते बनाने के लिए हमने यह क्या-क लिया मैं आपको बताती हूं यहर्वी के पत्तिल बैंम्यम में यह नमक है यहां लाल मिर्च है यह हींग ह्दी अजभाइन है आम्चूरू पावडर है हरी मिरिच हमने हुट लिया चार पांच हम्हें थोड़ा थोड़ा करकी पानी डालना है नहीं तो हमारी गयान्ठ बन जाएगी एक थे इसे में पानी डालेंगे तो कि में आपल एसका गाढ़ाई पेश्ट बनाये नहीं तो पत्ते चिफकेंगे नहीं तोल हमारा बने के तैयार है ऐसा बनाना है यह हम रखेंगे दस मिनिट को तब तक हम पत्ते को तैयार करेंगे अभी इसमें मसाले डाल लेते हैं स्वाथ के अनसार नमग भी डाल लेते हैं थोड़ा सा हल्दी पावडर डालते हैं दालते हैं हमने लाल म्रेच । कम कभी डाली है क्योंकि हमें हरी दालनी थैंहरी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है को ओटी सी अजबान डाली है कि आम कुरू पाडर को डाला कूछ आम के पार आपके पास नहीं हो सकते हैं इमिली का वो पानी भी डाल सकते हैं लेकर डालना जरूर है खट्टा जरूर होना चाहिए कि यह चाट मसाला भी जालते हैं तोड़ा इस सारी चीजों को एक बार फिर में ला लेते हैं यह पत्ते बनाना हम सुरू करते हैं अरवी के पत्ते पहले हमें यह डंठल को खटा देते हैं कि नहीं करते हैं तो देते हैं तो जरूर में लेकर बत्ते हैं पत्ते हैं यह सोब से बहले हैं में पिंड हमें और फीकशंद स्षंद से भी इस एंसे ब्iamo कि अधर हमों चोटी पाड रहे थी ससलिए वणने इसान का लिया है चौपिंग पर नीचे पेपर को लगा ली आप फेल ला था आप ये श्मान रहती हो अभी ठी लगा लेते हैं ब्रां नीचे पत्ता का ho अब यह थो ने बड़ा पत्ता नीचे लिया था अभी हमें चोटा इसे यह से लेंगे और फिर इसको लगाएंगे एक उपर एक लगाते रहेंगे साड़े में छोटे लगाने पांस पांस पत्ते लगाने कि अच्छे लगाने हैं अच्छे से लगाना है छोटे पत्तों को ऊपर लगाना है बड़े पत्ते नीचे लगाने और एक त्यास आप हमें सारी में फिलाना है पत्ते आप कितने भी लगा सकते हो जिससे हमारा रोल अच्छा सा मोटा सा हो जाए देखने में अच्छा लगता है बड़ा रोल करेंगे हर जगा से हमें बेशन लगाना जिससे अच्छा से चिपके ऐसे हम बेशन को लगाएंगे थोड़ा बेशन को लगाएंगे बेशन को लगता है कि अच्छा से बेशन को लगा दिया थोड़ा थोड़ा जैसे हमारा खुले नहीं यह रोल अच्छा तरब से हमने इसको लोग कर दिया है अभी हम सारे पत्तों को ऐसे बना लेते हैं कि पतीले में पानी गरम होने को रख दिया इस पर यह रखेंगे चलनी इस पर रखेंगे अरभी के पत्ते और आपके पास अगर इस्टीमर हो तो आप इस्टीम कर सकते हैं में ऐसे ही करूंगी मेरे पास नहीं है थोड़ा पावल लगा देते हैं इससे पत्ते चिप केंगे नहीं अच्छे से स्टीम हो जाएंगे कि अगरे देटें पूल गया इस पर और अच्छे से यह पख जाएंगे 10-15 मिनिट बाद फिर हम चेक करेंगे तो हमारे अच्छे से स्टीम हो गये अभी हमें इनको पीसस में काटेंगे फिर हमें को भिलाई करेंगे अभी हमें इसको काटते हैं चाकु से को एम यह जो हमारा गर्म हो गया है Après इसमें सन्कूंप कि यह हम इसको सेलो फ्राइब करते हैं आप दी फ्राइब करते हो कि इतना अच्छा लग रहा है किने में न हमें इसे गोल्डन ब्राउन करना है जाता तेज गैस नहीं करी हमने अच्छा सा नहीं से गएगा अंदर तर हम साधे पकोड़ों को ऐसे ही से लेते हैं अरभी के पत्ते के पकोड़े बनके तयार हैं बहुत अच्छे बने कलर भी बहुत अच्छा आया है खाने में बहुत टेस्टी हैंगे आप वेकवा जरूर ट्राइब करें आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए अगर मेरा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आता है तो लाइक और सेर कर लीजिए फिर में मिलती हूँ एक नई वीडियो को साथ तब तर के लिए बाई बाई झाल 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 झाल